देश भर में आज दिवाली का त्योहार मनाया जा रहा है। मान्यता है कि इस दिन भगवान राम चौदह साल का वनवास काटकर वापस आए थे, जिसके बाद लोगों ने भगवान राम के स्वागत के लिए अपने अपने घरों को दियों से जगमग कर दिया था। तभी से लोग इस रोशनी के त्योहार को मनाते हैं। लोग अपने घरों को दिए, मोमबत्ती और लाइटों को लगाकर अपने घरों को रोशन करते हैं। लेकिन कभी आपने सोचा है कि अगर दिवाली श्री राम के वनवास से वापस आने पर मनाई जाती है तो फिर इस दिन लक्ष्मी गणेश की पूजा क्यों की जाती है? आज हम आपको इसी के पीछे का कारण बताने जा रहे हैं। क्यों की जाती है दिवाली के दिन माता लक्ष्मी की पूजा? मान्यता के अनुसार कार्तिक महीने की अमावस्या को माता लक्ष्मी प्रकट हुई थी। अब इसके पीछे की ये कहानी है कि एक बार अपने महालक्ष्मी स्वरूप में माता लक्ष्मी इंद्रलोक में रहने के लिए पहुंची। इसके बाद माता लक्ष्मी की शक्ति के कारण देवताओं की शक्ति बढ़ गई, जिसके बाद देवताओं में इसका अभिमान हो गया। अब उन्हें कोई भी हरा नहीं सकता था। एक बार की बात है कि देवताओं को राजा इंद्र अपने ऐरावत हाथी पर सवार होकर जा रहे थे। उसी मार्ग से ऋषि दुर्वासा भी माला पहनकर गुजर रहे थे। प्रसन्न होकर ऋषि दुर्वासा ने अपने माला फेंककर इंद्र के गले में डाल दी, लेकिन इंद्र उसे संभाल नहीं पाई और वो माला ऐरावत हाथी के गले में पड़ गई। हाथी ने सिर को हिला दिया और वो माला जमीन पर गिर गई। इससे ऋषि दुर्वासा नाराज हो गए और उन्होंने श्राप दे दिया, जिसके कारण तुम इतना अहंकार कर रहे हो वो पाताल लोक में चली जाए। इस श्राप के कारण माता लक्ष्मी पाताल लोक चली गई। लक्ष्मी के जाने से इंद्र और अन्य देवता कमजोर हो गए और दानव मजबूत हो गए। तब जगत के पालनहार नारायण ने महालक्ष्मी को वापस बुलाने के लिए समुद्र मंथन करवाया। देवताओं और राक्षसों के प्रयास से समुद्र मंथन तो हुआ, इसमें कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन भगवान धन्वंतरी निकले, इसलिए इस दिन धनतेरस मनाई जाती है। और अमावस्या के दिन लक्ष्मी बाहर आई, इसलिए हर साल कार्तिक मास की अमावस्या पर माता लक्ष्मी की पूजा होती है। लक्ष्मी के साथ गणेश की आखिर पूजा क्यों होती है, बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं। दिवाली का त्योहार चतुर्मास के दौरान आता है। इस बीच श्रीहरि योग निद्रा में होते हैं, उनकी निद्रा भंग ना हो इसलिए दिवाली के दिन लक्ष्मी माता के साथ उनका आवाहन नहीं किया जाता। अब ऐसे में माता महालक्ष्मी अपने दत्तक पुत्र भगवान गणेश के साथ घरों में पधारती है। इसके अलावा एक वजह यह भी है कि माता लक्ष्मी को धन और ऐश्वर्य की देवी कहा जाता है और धन और ऐश्वर्य किसी के पास ज्यादा आ जाए तो उसे अहंकार हो जाता है, मति भ्रष्ट हो जाती है। ऐसा व्यक्ति अहंकार के चलते धन को संभाल नहीं पाता। धन और वैभव को सुदबुद्धि के साथ ही साधा जा सकता है। गणपति बुद्धि के देवता हैं। जहां गणपति का वास होता है वहां के संकट टल जाते हैं और सब कुछ शुभ ही शुभ होता है। जब लोग गणपति के साथ माता लक्ष्मी का पूजन करते हैं तो उनमें धन का सदुपयोग करने की क्षमता विकसित हो जाती है। इसलिए दिवाली के दिन माता लक्ष्मी के साथ गणेश जी का पूजन किया जाता है ताकि घर में लक्ष्मी का वास हो और शुभ और समृद्धि बनी रहे। तो आप सभी को News World India की तरफ से दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं।